Class 12 physics. Topic unit 2 electric current. Section A एक मार्क क्वेश्चंस। एक ओमीय प्रतिरोध और अनोमीय प्रतिरोध में दो अंतर लिखिए। दो विद्युत धारा को परिभाषित कीजिए व इसका मात्रक लिखिए। तीन आदर्श सेल का आंतरिक प्रतिरोध कितना होता है? चार प्रतिरोध और प्रतिरोधकता में अंतर बताइए। पाँच अपवाह वेग ड्रिफ्ट वेलोसिटी किसे कहते हैं? सेक्शन बी दो मार्क क्वेश्चंस। एक प्रमाणिक प्रतिरोध बनाने के लिए मिश्र धातुओं का उपयोग क्यों किया जाता है? दो विद्युत परिपथों में तांबे या एल्यूमीनियम के तार क्यों उपयोग किए जाते हैं? तीन विभवमापी और वोल्टमीटर में तीन अंतर लिखिए। चार ठंडे दिनों की तुलना में गर्म दिनों में कार का इंजन शुरू करना आसान क्यों होता है? पाँच किसी चालक का प्रतिरोध किन कारकों पर निर्भर करता है? सेक्शन सी तीन mark questions. Answer in about 50 से 60 वर्ड्स। एक ठंडे दिनों की तुलना में गर्म दिनों में कार इंजन को चालू करना आसान क्यों होता है? दो विभवमापी के तार की लंबाई 10 मीटर है। उसके सिरों पर 5 वोल्ट का विवा बल लगाने पर विभव प्रवणता का मान ज्ञात कीजिए। तीन अनुगमन वेग को परिभाषित करते हुए अनुगमन वेग और विद्युत धारा में संबंध लिखिए। चार सेल का आंतरिक प्रतिरोध किसे कहते हैं? किन कारकों पर निर्भर करता है? पाँच ओम के नियम लिखकर इसकी सीमाएं बताइए। छह प्रतिरोध और प्रतिरोधकता में तीन अंतर बताइए। सात विभवमापी और वोल्टमीटर में तीन अंतर बताइए। आठ डॉट श्रेणी संयोजन में प्रतिरोधों के संयोजन का सिद्धांत व्युत्पन्न कीजिए। नौ यदि कार्बन प्रतिरोधक का प्रतिरोध पैंतालीस एक्स दस पावर छः दस परसेंट ओम है तो इसका वर्ण क्रम क्या होगा? दस किसी कार की संचायक बैटरी का विद्युत वाहक बल 12 वोल्ट है। यदि बैटरी का आंतरिक प्रतिरोध 0.42 है तो बैटरी से ली जाने वाली अधिकतम धारा का मान क्या होगा? ग्यारह यदि कार्बन प्रतिरोधक पर बैंड लाल, काला और रजत हो तो प्रतिरोध का मान ज्ञात कीजिए। बारह निम्न का अर्थ समझाइए। एक अनुगमन वेग, दो श्रांतिकाल, तीन विभवांतर। सेक्शन डी चार mark question. Answer in about 80 से 100 वर्ड्स। एक व्हीटस्टोन सेतु का सिद्धांत व्युत्पन्न कीजिए। और यदि एन सेल जिनके विद्युत वाहक बल ई तथा आंतरिक प्रतिरोध आर है को समांतर क्रम बटा श्रेणी क्रम में जोड़ा जाए तो तुल्य आंतरिक प्रतिरोध लिखिए।
Section E five mark questions with internal choice. Answer in about 100 से 120 वर्ड्स। एक विभवमापी द्वारा किसी सेल के आंतरिक प्रतिरोध ज्ञात करने के प्रयोग का वर्णन निम्न में से किन्हीं दो शीर्षकों में कीजिए। आई विद्युत परिपथ का नामांकित चित्र। टू सूत्र की स्थापना। थ्री प्रेक्षण सारणी। फोर सावधानियां, कोई दो। अथवा विभवमापी द्वारा दो सेलों के विवा बलों की तुलना करने के प्रयोग का वर्णन निम्न में से किन्हीं दो शीर्षकों के अंतर्गत कीजिए। आई विद्युत परिपथ का नामांकित चित्र। टू सूत्र की स्थापना। थ्री प्रेक्षण सारणी। फोर सावधानियां, कोई दो। दो डॉट मीटर सेतु की सहायता से अज्ञात तार के प्रतिरोध ज्ञात करने की विधि का वर्णन निम्न में से किन्हीं दो शीर्षकों के आधार पर कीजिए। आई विद्युत परिपथ का नामांकित चित्र। टू सूत्र की स्थापना। थ्री प्रेक्षण सारणी। फोर सावधानियां, कोई दो। अथवा सेल के आंतरिक प्रतिरोध को परिभाषित कीजिए व प्रभावित करने वाले कारक लिखिए। यदि सेल का आंतरिक प्रतिरोध बाह्य प्रतिरोध की तुलना में अधिक तो उसे किस क्रम में जोड़ने पर अधिकतम धारा प्राप्त होगी? समझाइए। तीन निम्न का अर्थ समझाइए। प्रतिरोधकता, चालकत्व, विभव प्रवणता। दो विभवमापी ए एवं बी के लिए विभवांतर का लंबाई के साथ परिवर्तन निम्न ग्राफ से दर्शाया गया है। इनमें से कौन सा अधिक सुग्राही है तथा क्यों? अथवा एक यदि विभव मापी में तारों की लंबाई बढ़ा दी जाए तब संतुलन लंबाई पर क्या प्रभाव पड़ेगा? दो डॉट विभवमापी के मानकीकरण से क्या अभिप्राय है, समझाइए। तीन Wheatstone Bridge सबसे अधिक सुग्राही कब होता है? चार मीटर ब्रिज में संतुलन बिंदु सामान्यतः मध्य भाग में क्यों प्राप्त करना चाहिए, समझाइए।